जय किसान दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस छोटे से YouTube परिवार में। दोस्तों आज है संडे और संडे के दिन हम लेके आते हैं संडे कमेंट बॉक्स, जिसमें मैं आपके द्वारा पूछे गए कमेंट्स का जवाब देने की कोशिश करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों जो पहला कमेंट है वो है महेंद्र परमार जी का। महेंद्र जी कहते हैं, बहुत अच्छी वीडियो बनाई सर आपने, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जानकारी देने के लिए। थोड़ी बहुत जानकारी अगर छूट भी गई हो तो हमारे हिसाब से समझना चाहिए, सब कुछ नहीं बताया जा सकता। तो महेंद्र जी, इतना अच्छा कमेंट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही चैनल पर प्यार देते रहिए, हमारी वीडियोस देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए। दोस्तों जो दूसरा कमेंट है वो है शिवम यादव जी का। भाई जी मैं यूपी के वाराणसी से हूँ, भैंस की डेयरी फार्मिंग शुरू करना चाहता हूँ। मैं बिल्कुल नया हूँ, प्राइवेट जॉब छोड़ के एकदम मन से डेयरी फार्मिंग करना चाहता हूँ। यह भैंस का दूध लगभग पचास रुपये के हिसाब से बिकता है, तो क्या करूँ बताएं। तो शिवम जी, पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने कमेंट किया। और आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप अपनी जॉब छोड़कर डेयरी फार्मिंग शुरू करना चाह रहे हैं, आपकी भैंस वहाँ पे दूध पचास रुपये के लीटर के आसपास बिकता है, तो सबसे पहले ज़रूरी बात ये है डेयरी फार्मिंग शुरू करने से पहले कि आपको इस फील्ड का नॉलेज होनी चाहिए, पशुपालन के बारे में जानकारी होनी चाहिए। और उसके बाद जब आप शुरू करें तो इसे छोटे लेवल से शुरू करें, ज़्यादा इन्वेस्टमेंट एक बार ना करें, ना ही पशुओं पर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करें, ना ही शेड पर या अदर चीज़ों पे। छोटे लेवल से बेसिक से स्टार्ट करें, धीरे धीरे इसको इंक्रीज़ करें। दोस्तों जो तीसरा कमेंट है वो है रजनीश कुमार जी का। भाई mineral mixture के ऊपर वीडियो बना दो एक, mineral mixture प्रेग्नेंट बफेलो को दे सकते हैं या नहीं? तो रजनीश जी, mineral mixture के ऊपर हमारे चैनल पर डिटेल्स में वीडियो अवेलेबल है, आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, वहाँ mineral mixture की पूरी प्लेलिस्ट है, वहाँ आपको mineral mixture से रिलेटेड पूरी जानकारी मिल जाएगी। रही बात mineral mixture प्रेग्नेंट बफेलोस को दे सकते हैं या नहीं, तो बिल्कुल आप प्रेग्नेंट गाय या भैंस दोनों को mineral mixture दे सकते हैं, लेकिन क्वांटिटी का ध्यान रखें। अगर ज़्यादा दूध वाली है तो आप लगभग पचहत्तर से सौ ग्राम दे सकते हैं, अदरवाइज़ पचास ग्राम प्रतिदिन दें। दोस्तों अगला क्वेश्चन है चौधरी करण सिंह जी का। दोस्तों ये पूछते हैं, अगर चने की चूरी ना मिल सके तो चने का छिलका खिलाने के लिए क्या फ़ायदा है? गाय भैंस को कितना और किस मौसम में खिलाना है? तारा मेरा जितना फ़ायदा है क्या? तो करण जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो चने की चूरी होती है उसमें चने के जो टुकड़े होते हैं वो होता है, लेकिन जो छिलका होता है इसमें सिर्फ चने का छिलका ही होता है। तो छिल चने के छिलके में उतने पौष्टिक तत्व नहीं होते जितने कि चने की चूरी में होते हैं। तो आप मौसम की बात कर रहे हैं तो किसी भी मौसम में आप दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन चने की चूरी ज़्यादा फ़ायदेमंद है छिलके से। रही बात तारा मीरा के फ़ायदे के से रिलेटेड करें कि अगर चने के छिलका कितना फ़ायदेमंद है, तो दोस्तों तारा मीरा फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि पहले बता चुका हूँ मैं चने के छिलके में इतने पौष्टिक तत्व नहीं होते। दोस्तों अगला जो सवाल है वो है अभी शर्मा जी का, सर अगर ऑयल के बाद पानी पिला दिया तो कोई नुकसान तो नहीं है, प्लीज़ रिप्लाई में फास्ट। तो अभी जी मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपने अपने पशुओं को तेल दिया है तो उसके बाद पानी न पिलाएं। अगर आपने गलती से पिला दिया है एक बार तो आप ध्यान रखें पशु को कोई दिक्कत ना हो, दिक्कत हो तो अपने डॉक्टर की सलाह लें, लेकिन आगे से ध्यान रखें कि तेल पिलाने के बाद पशु को पानी बिल्कुल भी न पिलाएं, लगभग एक डेढ़ घंटे के बाद पानी पिलाएं। दोस्तों अगला जो सवाल है वो है शशि सिद्धार्थ जी का, दूध की मात्रा बढ़ाने के लिए उपाय बताएं। शशि जी, दूध हम हमारे पशुओं का ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। दूध की जो मात्रा है पशुओं की वो उनके जेनेटिक्स पर डिपेंड करती है, लेकिन कुछ पोषक तत्व जड़ी बूटियाँ दे के या फिर उनका जो आहार है उसको संतुलित करके हम गाय भैंस का कुछ हद तक दूध बढ़ा सकते हैं। तो उस पर वीडियोस हमारे चैनल पर पहले भी हैं और एक वीडियो आने वाली हैं, तो चैनल से जुड़े रहें, प्यार दिखाते रहें चैनल पे। दोस्तों अगला जो सवाल है वो है सोहेल शेख जी का, सर हमें एफएमडी यानी कि मुँहपका खुरपका का इलाज बताएं। तो सोहेल जी आपको बताना चाहूँगा कि एफएमडी की वैक्सीनेशन करवानी पड़ती है आपको साल में एक बार, इसका परमानेंट कोई इलाज नहीं है। साल में एक बार आप वैक्सीनेशन कराइए मार्च अप्रैल के महीने में, फिर पूरे साल आपको एफएमडी से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो वैक्सीनेशन है वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल की तरफ से, जो वेटनरी हॉस्पिटल्स हैं उनकी तरफ से फ्री लगाई जाती है। अगर फ्री में अवेलेबल ना हो तो आप मार्केट से लेकर किसी भी पशु चिकित्सक से लगवा सकते हैं, ज़्यादा महंगी नहीं मिलती। दोस्तों जो अगला सवाल है वो है पीके मोटिवेशनल स्पीकर का, सर गाभिन गाय गाभिन है, इसे देने पर कोई दिक्कत तो नहीं होगी? तो दोस्तों ये जो पीटे पीके मोटिवेशनल स्पीकर हैं ये पूछ रहे हैं, हमने एक वीडियो डाली थी हिमालय बतीसा पे, तो हिमालय बतीसा के बारे में पूछ रहे हैं कि गाय गाभिन है तो उसे देने में दिक्कत तो नहीं होगी। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो हिमालय बतीसा है एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, इसे हम हमारी गाय भैंस को किसी भी टाइम किसी भी सिचुएशन में दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो दोस्तों ये थे आपके कुछ सवाल जिनके जवाब मैंने देने की कोशिश की। उम्मीद करता हूँ आप इन जवाबों से सेटिस्फाइड होंगे। अगर आपका भी कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, अगले संडे को मैं उनका जवाब देने की भी कोशिश करूंगा। हमारे चैनल से ऐसे ही जुड़े रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, किसान भाइयों के साथ शेयर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि भविष्य में जो भी पशुपालन से रिलेटेड वीडियो आए उसकी सूचना आपको मिले और आप वीडियो देख पाएँ। तो फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जहां भी रहें स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।